असलाम वालेकुम प्यारे बच्चों अब हम परिंदों की दुनिया इस सबक sitter हमारे मोलक में छोटे और बड़े परिंदे पाये जाते है जो रंग पिरंगी होते है और किसी परिंदों की आवास तो बहुत सुरेली होती है और कुछ परिंदों की आवास बोंडी होती है। कुछ परिंदे आसमान में बहुत उचाई तक उड़ सकते हैं और कुछ परिंदे पानी में मज़े से तैरते हैं। आओ बच्चो अब हम तुमें अपने मुल्क भारत में मौजूद खास खास परिंदों के बारे में बताएंगे। मौर हमारा कौमी परिंदा है। आपने मौर को देखा है के मौर बहुत खुबसुरत परिंदा है। ये आम तौर पर चार फिट लंबा होता है, इसकी गरदन लंबी और रंग गहरा सब्ज और चमकदार नीला होता है। बरसात के मौसम में जब बादल घिराते हैं तो मौर अपनी इस दुम को पंखे की तरह पैला कर खुब नाचता है। और इसका नाचता का ये मंजर बहुत दिलकश होता है। मौर भारत के अलावा श्रिलंका और अफ्रीका में भी पाया जाता है। मौर सफेद रंका भी होता है। तोता और मैना, ये दोनों को लोग बहुत शोक से पालते हैं। और ये दोनों रटे हुए जुमले ये इतनी सफाई से बोलते है कि सामने वाले को हैरत होती है तोता ज्यादा तर हरे रंग का होता है इसकी चोच मुड़ी हुई और लाल होती है तोते के बारे में मशूर है कि चाहे इसे कितनी ही महपबस से रखो एक बार पिंजरे से बाहर निकल जाए तो दोबारा वापस नहीं आता है इसलिए बे मुरववश शक्स को तोता चश्प कहते है हमारी जबान का मुहावरा तोते की तरह आखे फिर लेना भी इसी से बना हुआ है मैना का रंग गहरा कथाई और इसकी चोच पीली होती है किसी किसी इलाके में काले रंग की मैना भी पाई जाती है कबूतर को अमन की निशानी समझा जाता है कबूतर कई रंग और नसल के होते है ये इन परिंदों में से है जो जुन बना कर रहते है इसकी आवाज गुटरुबु गुटरुबु जैसी सुनाई देती है पूराने जमाने में कबूतर के जरीए एक जगा से दूसरी जगा पेगाम भेजने का काम भी लिया जाता था बच्चो पहले जमाने में जब मुबाइल खत फ़गर इस तरह के वसाइल नहीं थे पेगामाध भेजने के लिए तो उस वक्त पुराने जमाने में लोग अपने पैगामात कबूतर के जरीए एक जगा से दूसरी जगा बेजा करते थे मगर अभी क्या होता है कि अगर हमें किसी को कुछ में पैगाम देना होता है कोई मैसेज देना होता है तो हम फोरण मुबाइल उठाते हैं और उन्हें फोन लगा कर बता देते हैं मगर पहले ऐसा नहीं होता था इसलिए कबूतर का इस्तिमाल पैगामात भेजने के लिए भी किया जाता था